आज हम लोग बनाएँगे अचारी पनीर बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल, वैसा ही टेक्सचर, बहुत ही टेस्टी बनेगा। वीडियो एंड तक ज़रूर देखें और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें।
हेलो फ्रेंड्स, मैं मुस्कान आहूजा और आपका स्वागत है मेरे चैनल Hunar muskan ka पे। आइए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं।
ये रेसिपी के लिए सबसे पहले पनीर को मैरिनेट करना है, तो एक बाउल ले लेंगे, उसमें डालेंगे हंग कर्ड
दो स्पून और उसके साथ ऑयल भी डालेंगे दो स्पून।
के साथ डालेंगे नमक, हल्दी, सबकी क्वांटिटीज़ मैंने मेंशन की है। इसके बाद इसमें डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च, धनिया। इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। दही, नमक, हल्दी, लाल मिर्च और धनिया डाला है इसमें। अभी इसमें डालेंगे हम लोग ओनियन और पनीर। बड़े-बड़े पीसेस कट कर लेंगे ओनियन के भी और पनीर के भी। इसे बिल्कुल हल्के हाथ से मिक्स करेंगे जैसे पनीर टूटे ना। आप चाहें तो हाथों का इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स करना है जैसे एक एक पीस पे दही का कोट हो जाए। और इसे हम लोग मैरिनेट करने के लिए रखेंगे 10 से 15 मिनट। अभी एक पैन ले लेंगे, उसमें डालेंगे तेल, साथ में डालेंगे जीरा, साबुत धनिया और इसमें डालेंगे कलौंजी। अगर अचारी पनीर बना रहे हैं तो इसमें कलौंजी डालना बहुत ही ज़रूरी है। इसे भून लेंगे। देखिए पनीर को 15 मिनट हो चुके हैं और ये पनीर को हम लोग करेंगे अभी फ्राई। चलो फ्राई करेंगे यही तेल में। मैरिनेशन के टाइम में इसमें मैंने टमाटर भी डाल दिया था, कैमरा ऑफ हो गया था तो सॉरी मैं वो दिखा नहीं पाई। इसे अच्छे से मिक्स करते हुए हम लोग इसे शैलो फ्राई करेंगे जैसे ओनियन और टमाटर जो है वो थोड़े पक जाएं, ऑलमोस्ट 50%। उसके बाद ये पनीर और सब सब्जियों को निकाल देंगे हम लोग। देखिए तेल को छान के ले लेंगे और इसी तेल का इस्तेमाल करेंगे हम लोग सब्ज़ी बनाने के लिए। तो देखिए मैंने दूसरी पैन में तेल जो है छान के ले लिया है। इसमें डाले हैं साबुत गरम मसाले, तेज़पत्ता, बड़ी इलायची, लौंग और काली मिर्च। सबकी क्वांटिटीज़ मैंने मेंशन की है। इसके बाद इसमें डालेंगे दो चॉप किए हुए प्याज, बिल्कुल बारीक चॉप करके लेंगे और इसे हम लोग भूनेंगे। साथ में डालेंगे लहसुन और अदरक का पेस्ट। फ्रेशली कुटा हुआ लिया है मैंने ये, डेढ़ चम्मच के करीब है। आठ दस कलियाँ लहसुन की और आधा इंच अदरक, दो कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे इसमें साबुत, और इसे अच्छे से भून लेंगे जैसे ओनियन जो है पक जाए और लहसुन का कच्चापन निकल जाए। पहले आंच को तेज़ रखेंगे, बाद में आंच को धीमा कर देंगे। जब तक ओनियन पके तब तक हम लोग ले लेंगे टमाटर। दो टमाटर लिए हैं, छः सात काजू और थोड़ा सा धनिया। इन सबको मिक्सी जार में पीस लेंगे। यहाँ पे ओनियन पक जाएगा तो ये टमाटर की पेस्ट डालेंगे उसमें। देखिए इस तरह से ओनियन हो जाएगा तो इसमें टमाटर की प्यूरी डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। टमाटर को पकाना है हमें। काजू का इस्तेमाल करने की वजह से जो ग्रेवी है वो थिक बनती है, जिस तरह से हमें होटल में कंसिस्टेंसी मिलती है। सूखे मसाले डालेंगे, हल्दी, धनिया पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च, इससे बढ़िया सा कलर आएगा सब्जी में। मिक्स करते हुए मसाले को अच्छे से भून लेंगे। देखिए कश्मीरी लाल मिर्च की वजह से इस सब्जी में बहुत ही बढ़िया सा कलर आता है। आंच को धीमा कर देंगे। देखिए मसाला बहुत ही अच्छे से पक चुका है, इसमें से तेल निकलना भी चालू हो गया है। तो अभी इसमें डालेंगे हम लोग कसूरी मेथी, एक चम्मच कसूरी मेथी डालनी है। हल्का सा मिक्स कर देंगे। इसके बाद इसमें थोड़ा सा डालेंगे हम लोग गरम मसाला। गरम मसाला डालने के बाद इसे थोड़ा सा मिक्स कर देंगे और इसमें हमें डालना है पानी। तो लगभग एक गिलास के करीब इसमें पानी डालेंगे।
और इसे मिक्स कर देंगे और इसमें उबाल आने देंगे। सब्जी की कंसिस्टेंसी कम ज़्यादा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। देखिए उबाल आ चुका है, गैस को धीमा कर देंगे और इसमें फ्राई किया हुआ पनीर और सब्जियां डालेंगे। इसे मिक्स कर देंगे। ध्यान रहे हल्के हाथ से मिक्स करना है जिससे पनीर टूटे ना। और इसमें अच्छे से उबाल आने देंगे। आंच को धीमा कर देंगे। इसमें डालेंगे नमक। सब्जियों को मैरिनेशन के टाइम में हमने इसमें नमक डाला था, तो हमें सिर्फ ग्रेवी के हिसाब से इसमें नमक डालना है। थोड़ा सा डालेंगे धनिया और इसे क्रीमी बनाने के लिए इसमें डालेंगे फ्रेश क्रीम तीन से चार चम्मच और इसे मिक्स कर देंगे। ये हमारा क्रीमी टेक्सचर का अचारी पनीर तैयार है। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस। इसकी कंसिस्टेंसी देखिए, बहुत ही बढ़िया टेस्ट है। एक बार ज़रूर बना के देखें, आपको ज़रूर पसंद आएगा ये। और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।
अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इंस्टाग्राम और फेसबुक पे ज़रूर फॉलो करें और मेरी आने वाली नई वीडियोस को देखने के लिए बेल आइकॉन ज़रूर क्लिक करें। और मेरा वीडियो देखने के लिए thank you. अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब करें।